सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आपके प्यारे से चैनल Jrtutorials में। तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि ऑलरेडी हमने 12th Biology का बैच शुरू कर दिया है और फर्स्ट लेसन हमारा स्टार्ट भी है। कौन लेसन का नाम क्या है? Reproduction in lower and higher plants, ठीक है। और हमारे ऑलरेडी तीन लेक्चर अपलोडेड अपलोड हो चुके हैं Jrtutorials पे, ठीक है, यूट्यूब चैनल पे। तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखे तो सबसे पहले जाके वो लेक्चर्स देखिए, क्योंकि अगर उसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा बेसिक चीज़ें कंसेप्ट आपको समझाया है। ऑल ऑल्सो मैंने आपको मेल के मेल गैमेटोफाइट के बारे में भी पूरा समझाया हुआ है कि मेल गैमेट कैसे बनता है, ठीक है। तो ये रोड मैप मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में दिखाया था। क्या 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 पढ़ाया था मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में? मैंने बताया था reproduction क्या होता है। फिर reproduction के बाद reproduction के दो पार्ट्स होते हैं, एक एसेक्सुअल reproduction और एक सेक्सुअल reproduction. एसेक्सुअल reproduction भी हमारा कंप्लीट है ऑलरेडी, ठीक है। फिर सेक्सुअल reproduction की बात करें तो उसमें सबसे पहले हमें क्या क्या सीखना है, मेल गैमेट के बारे में सीखना है और फीमेल गैमेट के बारे में सीखना है। तो मेल्स में जैसा कि सबसे पहले स्पोर फॉर्म होता है और इसी स्पोर से आगे चल के क्या फॉर्म होता है, गैमेट फॉर्म होता है। तो ये बात हमने लेक्चर नंबर थ्री में की हुई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आपको ऑलरेडी करा दिया है, ठीक है। तो ये जाके आप जरूर देखना। आज हम लोग बात करने वाले हैं मेनली फीमेल गैमेटोफाइट की, कि फीमेल गैमेट प्लांट्स के अंदर फॉर्म कैसे होता है, ठीक है। तो आओ चलो शुरू करते हैं। अच्छा, लास्ट जो लेक्चर था वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया था, ठीक है, ऐसा मुझे लगता है। तो मुझे कुछ बातें उस लेक्चर के बारे में बतानी थी। मुझे आपको ये बताना था कि स्पोरोफाइट क्या होता है और गैमेटोफाइट क्या होता है, कुछ टर्म्स आपको समझानी थी क्योंकि उसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो आ जाओ समझते हैं। सबसे पहले देखो, ये एक प्लांट है, कोई भी प्लांट है, ठीक है। इसके अंदर एक फ्लावर होगा और ये फ्लावर आगे चल के सबसे पहले स्पोर्स फॉर्म करेगा, ठीक है। जो भी प्लांट होगा वो सबसे पहले आगे चल के क्या फॉर्म करेगा, स्पोर्स फॉर्म करेगा। और यही स्पोर्स आगे चल के क्या फॉर्म करते हैं, गैमीट फॉर्म करते हैं। ये बात अब मेरे बच्चों को सब सारी चीजें पता है, ये बात पता है ना आप लोग को। प्लांट्स के अंदर डायरेक्ट गैमीट गैमीट फॉर्म नहीं होता। प्लांट्स के अंदर सबसे पहले क्या फॉर्म होते हैं, स्पोर्स फॉर्म होते हैं, और उस स्पोर्स से आगे चल के क्या फॉर्म होता है, गैमीट फॉर्म होता है। ये बात क्लियर है। तो अगर हम लोग प्लांट की बात करें, अगर हम लोग मेल की बात करें, मेल में कौन सा था, एंथर। तो एंथर के अंदर गैमेट कहाँ फॉर्म होते थे, याद करो, माइक्रोस्पोरेंजियम में। कहाँ फॉर्म होते थे, माइक्रोस्पोरेंजियम में, जिसे पॉलन सैक भी कहा जाता था। उसी के अंदर कुछ टिश्यूज प्रेजेंट थे, जिसे क्या कहते थे हम लोग, स्पोरोजीनियस टिश्यू, ठीक है। लास्ट लेक्चर आप लगाया नहीं होगा तो जाके सबसे पहले वो लेक्चर देख लेना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको बताई थी उस लेक्चर में, ठीक है। तो स्पोर माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर टिश्यूज प्रेजेंट होते थे, जिसे क्या कहते थे हम लोग, स्पोरोजीनियस टिश्यू। तो सिंपल सी बात है, मेल के अंदर कौन सा स्पोर फॉर्म होता था, माइक्रोस्पोर फॉर्म होता था। मेल के अंदर जो स्पोर फॉर्म होता था वो कौन सा स्पोर था, माइक्रोस्पोर था। ये बात आपको क्लियर है। तो ये स्पोर फॉर्म कहां पे होता था, ये फॉर्म स्पोर कहां फॉर्म होता था, माइक्रो।
माइक्रोस्पोरेंजियम में, ठीक है। ये स्पोर का फॉर्म कहां पे होता था? माइक्रोस्पोरेंजियम में। तो जो भी चीज, ठीक है, जो भी चीज स्पोर को फॉर्म करती है, जो भी चीज स्पोर को फॉर्म करती है उसे हम लोग कहते हैं स्पोरोफाइट, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग मेल की बात करें, मेल का स्पोर क्या है? माइक्रोस्पोर है। इसे फॉर्म कौन कर रहा था? माइक्रोस्पोरेंजियम। तो हम लोग मेल की अगर बात करेंगे तो मेल में माइक्रोस्पोरेंजियम क्या होगा? स्पोरोफाइट होगा। ये बात क्लियर है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है आपको? माइक्रोस्पोरेंजियम क्या है? स्पोरोफाइट है। क्यों स्पोरोफाइट उसे कह रहे हैं? क्योंकि ये आगे चल के किसका फॉर्मेशन कर रहा है? स्पोर का फॉर्मेशन कर रहा है। मेल में, मेल के स्पोर का नाम क्या है? माइक्रोस्पोरेंजियम, ठीक है। अब आगे चल के यही स्पोर क्या बनाता था? पॉलन ग्रेन बनाता था। इतनी बात क्लियर है? आगे चल के ये स्पोर क्या बनाता था? पॉलन ग्रेन बनाता था, और यही पॉलन ग्रेन आगे चल के गैमीट बनाता था। याद है, लास्ट लेक्चर में आपको बताई थी, ठीक है। वापस सुन लो क्या होता है। ये एक पॉलन ग्रेन का स्ट्रक्चर है, ये एक पॉलन ग्रेन का स्ट्रक्चर है। अब इस पॉलन ग्रेन के स्ट्रक्चर के अंदर दो सेल्स प्रेजेंट होती है। कौन कौन सी? सबसे पहले एक बड़ी सी सेल्स प्रेजेंट होती है और इसी सेल के साइटोप्लाज्म में एक दूसरी सेल तैरती रहती है जिसे हम लोग कहते हैं जनरेटिव सेल, ठीक है। ये छोटी वाली सेल दिख रही है, इस सेल को हम लोग क्या कहते हैं? जनरेटिव सेल, ठीक है। ये ये चीजें लास्ट लेक्चर में हुई है, ठीक है। तो ये बड़े वाले सेल्स, ये जो छोटे वाले सेल्स हैं, जो बड़े वाले सेल के साइटोप्लाज्म में तैर रही है उसे हम लोग क्या कहते हैं? जनरेटिव सेल। और ये जो बड़ा वाला सेल है, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? वेजिटेटिव सेल। सही बात है, ठीक है। तो इस बड़े वाले सेल को हम लोग क्या कहेंगे? वेजिटेटिव सेल। और ये इस सेल को हम लोग क्या कहेंगे? जनरेटिव सेल। और इसके ऊपर दो कवरिंग लगी होती थी, इंटाइन और एक्साइन की, ठीक है। इतनी बातें हो गई थी। अब आगे चल के क्या होगा? आगे चल के ये जो सेल है, ठीक है, अब इसके अंदर जो जनरेटिव सेल है ये वापस माइटोसिस करता है। ये जो जनरेटिव सेल है ये क्या करता है? वापस माइटोसिस करता है और माइटोसिस करके दो छोटे छोटे और सेल बना लेता है। देखो यहाँ पे ये है तुम्हारा जनरेट वेजिटेटिव सेल, बड़ा वाला, जी एक सेकेंड, वेजिटेटिव सेल, ठीक है। ये बड़ा वाला सेल क्या है? वेजिटेटिव सेल। अब ये जो जनरेटिव सेल है ये आगे चल के क्या करता है? माइटोसिस करता है। तो ये आगे चल के क्या करेगा? माइटोसिस करके यहाँ पे दो छोटे छोटे सेल बना लेगा। यहाँ पे दो छोटे छोटे क्या बना लेगा? सेल बना लेगा। इन्हीं दोनों छोटे छोटे सेल्स को हम लोग मेल गैमेट कहते हैं, ठीक है। ये जो दो छोटे छोटे सेल्स बने हैं इन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं? मेल गैमेट कहते हैं। मेल गैमेट किसका? एक फ्लावर का, एक प्लांट का, ठीक है। तो मेल गैमेट यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ। इस मेल गैमेट को प्रोड्यूस किसने किया? पॉलन ग्रेन ने। सही बात है। इस मेल गैमेट को प्रोड्यूस किसने किया? पॉलन ग्रेन ने किया। तो क्या हम लोग पॉलन ग्रेन को गैमेटोफाइट कह सकते हैं? गैमेटोफाइट मतलब क्या? ऐसा ऐसी चीज जो गैमीट को फॉर्म कर रही है, ठीक है। फाइट का मतलब होता है बनाना, ठीक है, किसी भी चीज को फॉर्म करना। तो कि, किसका फॉर्मेशन हो रहा है यहाँ पे? गैमीट का फॉर्मेशन हो रहा है। तो हम लोग पॉलन ग्रेन को लिख सकते हैं, pollen grain is a gametophyte, ठीक है, क्योंकि आगे चल के क्या बना रही है? मेल गैमीट बना रही है। सही बात है, इतनी चीजें समझ में आपको ये समझ में आया स्पोरोफाइट क्या होता है और गैमीटोफाइट क्या होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है कि बताओ एक प्लांट के अंदर स्पोरोफाइट क्या है, एक प्लांट के अंदर गैमीटोफाइट क्या है, मेल गैमीटोफाइट क्या है और मेल स्पोरोफाइट क्या है, ठीक है। तो मेल स्पोरोफाइट क्या होगा? माइक्रोस्पोरेंजियम, क्योंकि इसी के अंदर आगे चल के स्पोर्स बनने वाले हैं। और नेक्स्ट गैमेटोफाइट क्या होगा? पोलन ग्रेन, ठीक है, क्योंकि इसी से आगे चल के क्या बनेंगे तुम्हारे वेजिट गैमेट फॉर्म होंगे, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि एक गैमेट बनाने के लिए, ठीक है, जब मेल के अंदर गैमेट बनाने के लिए कितनी बार मियोसिस की और कितनी बार माइटोसिस की, आओ समझते हैं। इतनी बातें मिटा रहा हूं मैं ये देखो देखो जब सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो स्पोर फॉर्म किसके अंदर हुआ था? माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर, सही बात है। माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर क्या फॉर्म हुए थे? स्पोर्स फॉर्म हुए थे। इसी के अंदर आगे चल के स्पोर्स फॉर्म होंगे। तो इसके अंदर कुछ सेल्स थे, इन सेल्स को हम लोग स्पोरोजेनियस टिश्यू कहते थे, इस टिश्यू को हम लोग स्पोरोजेनियस टिश्यू कहते थे। और इस सेल्स को क्या कहते थे हम लोग आगे चल के? एम एम सी, ठीक है। फुल फॉर्म क्या था इसका? माइक्रोस्पोर मदर सेल, ठीक है। माइक्रोस्पोर को बनाने वाला सेल, इसीलिए इसका नाम है माइक्रोस्पोर मदर सेल। और इसी सेल को पोलन मदर सेल भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि आगे चल के पोलन ग्रेन्स को भी बनाता है, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले क्या हुई थी? मियोसिस हुई थी। सबसे पहले क्या हुई थी? मियोसिस हुई थी। तो ये एक जो देखो, अब मियोसिस से क्या होता है, एक सेल आगे चल के चार सेल फॉर्म करते हैं, ठीक है। मियोसिस का रिजल्ट में कितने सेल्स बनते हैं, कितने डॉटर सेल बनते हैं? चार डॉटर सेल बनते हैं। तो इनिशियली ये चार डॉटर सेल अलग नहीं होते, एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। ये बात हुई थी नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट नहीं प्रीवियस लेक्चर में, ठीक है। तो इनिशियली ये जो चार सेल है ये जुड़े हुए होते हैं, इन्हीं एक सेल को कहा जाता है माइक्रोस्पोर। और इन इस चार सेल को, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग कहते थे माइक्रोस्पोर टेट्राड, ठीक है। ये बातें हमने की थी। अब देखो मियोसिस हो गई, एक मियोसिस हो गई, आगे चल के ये सेल्स अलग हो जाएंगे, ये सेल्स क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाते थे, ठीक है। अब इसी एक सेल को वापस बाहर निकालो, ये वही एक सेल है, ये वाला, ठीक है, यही एक सेल है। और इस सेल को हम लोग क्या कह रहे हैं अब, माइक्रोस्पोर कह रहे हैं, सही बात है, ठीक है। अब इस माइक्रोस्पोर के अंदर आगे वापस क्या होती है, माइटोसिस होती है, ठीक है। जब इसके अंदर माइटोसिस होती है तब इसके अंदर दो सेल्स बनते हैं, एक बड़ा सेल और एक इसी बड़े सेल के अंदर एक इसी बड़े सेल के साइटोप्लाज्म में एक दूसरा सेल भी तैर रहा होता है, ठीक है। इसी सेल को हम लोग वेजिटेटिव सेल कहेंगे, इसी सेल को हम लोग क्या कहेंगे, जनरेटिव सेल। और अभी मैंने तुम लोग को बताया कि आगे चल के ये पोलन ग्रेन फॉर्म करेगा और ये पोलन ग्रेन आगे चल के वापस माइटोसिस करेगा, और देखो ये वापस माइटोसिस करेगा तो ये, ये अपना वेजिटेटिव सेल तो वैसे ही रहेगा, लेकिन जो जनरेटिव सेल है वो उसके अंदर वापस माइटोसिस होगी और यहाँ पे दो मेल गैमेट फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो कितनी मियोसिस हुई? मियोसिस सिर्फ एक हुई, कहाँ पे हुई? माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर हुई, ठीक है। और माइटोसिस कितनी हुई? माइटोसिस यहाँ पे कितनी बार हुई है? एक माइटोसिस यहाँ पे हुई और एक माइटोसिस यहाँ पे हुई। तो क्वेश्चन में कभी कभी एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है कि मेल गैमेट फॉर्म करने के लिए, ठीक है, मेल गैमेट फॉर्म करने के लिए कितनी बार हमें माइटोसिस करनी पड़ेगी और कितनी बार हमें मियोसिस करनी पड़ेगी। तो कितना हो जाएगा? एक मियोसिस और दो माइटोसिस, ठीक है। सो एक मियोसिस करनी पड़ेगी और दो माइटोसिस करनी पड़ेगी। जो लास्ट ईयर का पेपर था, आई थिंक जो 2022 में 22 में जिसने बोर्ड दिया है, बोर्ड का एग्जाम दिया है, उनको ये क्वेश्चन आया हुआ था एमसीक्यू में कि एक मेल गैमेट फॉर्म करने के लिए कितनी माइटोसिस करनी पड़ती है और कितनी मियोसिस करनी पड़ती है। तो हमारे बच्चों को ये सब आता है, ठीक है। एक बार मियोसिस की और दो बार क्या की, माइटोसिस की। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। ये आपको पता चल गया। ये मैंने लास्ट लेक्चर में नहीं बताई थी आपको बातें, क्योंकि लास्ट लेक्चर ऑलरेडी बहुत ही ज्यादा लंबा हो गया था, ठीक है। आज हम बात करते हैं फीमेल गैमेट के बारे में। अब हम लोग सीखेंगे फीमेल गैमेट बनाना। तो सबसे पहले फीमेल गैमेट बनाने से पहले उसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, ठीक है। किसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए? जहां पे फीमेल गैमेट बनने वाला है। तो कहां पे फीमेल गैमेट बनता है? कार्पेल के अंदर, ठीक है। सेकंड आई गेस कल ही हम लोग ने बात की थी ना, नेक्स्ट लेक्चर में बात की थी। और इसी कार्पेल को हम लोग क्या कहते हैं? पिस्टल भी कहते हैं। तो आओ सीख लेते हैं कैसा स्ट्रक्चर होता है कार्पेल का। एक ऐसा बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है, एक pod type shape, pod shape का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। ये एक नॉर्मल कार्पेल का स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसमें ये जो बड़ा सा एंड दिख रहा है आपको, इसे हम लोग कहते हैं ओवरी। इसे क्या कहते हैं? ओवरी, ठीक है। अब इसी ओवरी के अंदर एक ओव्यूल रखा होता है, ठीक है। इसी ओवरी के अंदर एक ओव्यूल रखा होता है। इसी ओव्यूल के अंदर आगे चल के, एक सेकेंड, ठीक है, तो इसी ओव्यूल के अंदर आगे चल के फीमेल गैमेट फॉर्म होगा। ये ओव्यूल ऐसे तैरता नहीं रहेगा हवा में, ये भी एक स्टैंड के ऊपर रखा है, यहाँ पे एक स्टैंड पड़ा है और इससे ये एक छोटी सी पतली सी डंडी गई है जिसके वजह से, जिसके ऊपर ये ओव्यूल होल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है। इस डंडी को फ्यूनिकल कहा जाता है बच्चों, इस डंडी को क्या कहा जाता है? फ्यूनिकल। और ये जो डंडी है जिसके ऊपर लगी हुई है, ठीक है, ये जो फ्यूनिकल जिसके ऊपर लगा हुआ है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग प्लेसेंटा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लेसेंटा। ठीक है, तो इतनी बातें समझ में आई। ये एक कार्पेल का स्ट्रक्चर है, कार्पेल को ही पिस्टल भी कहा जाता है। ठीक है, अगर तुम्हारे क्वेश्चन में पिस्टल आता है तो घबराना नहीं है, कार्पेल और पिस्टल का मतलब सेम ही है। ठीक है, इसके अंदर जो नीचे वाला बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है उसे क्या कहते हैं? ओवरी। इस ओवरी के अंदर एक छोटा सा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसे क्या कहते हैं? ओव्यूल। ये ओव्यूल तैर नहीं रहा है, ये ओव्यूल होल्ड हुआ है एक स्ट्रक्चर के ऊपर, इसे कहते हैं प्लेसेंटा। और ये प्लेसेंटा और ओव्यूल ज्वाइन है एक डंडी से, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? फ्यूनिकल। ठीक है, अब इसके ऊपर आते हैं, ऊपर वाले पोर्शन पे आते हैं, तो ये जो पतला सा रीजन दिख रहा है इसे कहते हैं स्टाइल। क्या कहते हैं? स्टाइल। ठीक है, और इसके ऊपर ये जो स्टिकी स्टिकी पोर्शन होता है, ये जो पोर्शन होता है काफी स्टिकी होता है। क्यों स्टिकी होता है? क्योंकि जब पोलन ग्रेन्स उड़ के आएंगे, ठीक है, हम लोग पॉलिनेशन में सीखेंगे कि कैसे कैसे पोलन ग्रेन्स उड़ के आते हैं, तो जब पोलन ग्रेन्स उड़ के आएंगे तो वो यहाँ पे आके स्टिक हो जाएंगे, चिपक जाएंगे। ठीक है, इसीलिए इस रीजन को हम लोग कहते हैं स्टिग्मा। ठीक है, तो इतनी बातें क्लियर हुई। इस पिस्टल और कार्पेल के अंदर क्या होता है, ठीक है, ऊपर वाले रीजन को हम लोग क्या कहते हैं? स्टिग्मा। इसके जो बीच वाला रीजन है इसे क्या कहते हैं? स्टाइल। और ये जो बड़ा वाला रीजन है इसे हम लोग कहते हैं ओवरी। इस ओवरी के अंदर क्या रखा हुआ है? ओव्यूल रखा हुआ है। और इसी ओव्यूल के अंदर आगे चल के क्या फॉर्म होने वाला है? फीमेल गैमेट फॉर्म होने वाला है। ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक पे। अब हमें स्ट्रक्चर पढ़ना है। जैसे मैंने अभी तुम लोग को बताया कि ओव्यूल के अंदर ही आगे चल के क्या फॉर्म होगा? फीमेल गैमेट फॉर्म होगा। तो सबसे हमें क्या पढ़ना पड़ेगा? ओव्यूल को पढ़ना पड़ेगा। तो आओ पढ़ लेते हैं। ये वो फ्यूनिकल है जिसके ऊपर ओव्यूल रखा हुआ है। ठीक है, तो ये फ्यूनिकल है और ये फ्यूनिकल किससे अटैच होता है? नीचे प्लेसेंटा से अटैच होता है। तो ये प्लेसेंटा है और ये फ्यूनिकल है जो मैंने अभी बताया। इस ओव्यूल की दो कवरिंग्स होती हैं, ध्यान से देखो एक सेकेंड। इस ओव्यूल की दो कवरिंग प्रेजेंट होती है, कुछ ऐसे देखो, इस ओव्यूल की दो कवरिंग प्रेजेंट होती है। इस कवरिंग को हम लोग कहते हैं इंटीग्यूमेंट। ठीक है, अब देखो मैं सीधा ओव्यूल बना रहा हूं, मैं एक नॉर्मल ओव्यूल बना रहा हूं, लेकिन आपके सिलेबस में कुछ ऐसा ओव्यूल दिया हुआ है। ऐसे ओव्यूल को हम लोग एनाट्रोपस ओव्यूल कहते हैं, एनाट्रोपस ओव्यूल। ठीक है, तो आपको ये भी स्टडी करना है, ये भी स्टडी करना है, मैं आपको दोनों चीजें बताऊंगा। ठीक है, देखो इसके अंदर भी फ्यूनिकल प्रेजेंट है, प्लेसेंटा प्रेजेंट है, हमारे पास भी फ्यूनिकल प्रेजेंट है, प्लेसेंटा प्रेजेंट है, लेकिन हम थोड़ा सा नॉर्मल वाला स्ट्रक्चर बना रहे हैं। अब देखो ये इसकी जो दो कवरिंग है इसे हम लोग क्या कहते हैं? इंटीग्यूमेंट। यहाँ पे भी दो कवरिंग का नाम है, ये देखो एक इंटीग्यूमेंट, दो इंटीग्यूमेंट।
इंटीग्यूमेंट दो कवरिंग है, तो ऊपर वाली कवरिंग को आउटर कवरिंग बोल दिया, अंदर वाली कवरिंग को इनर कवरिंग बोल दिया, ज्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। तो ये है आउटर इंक्यूमेंट इंटीग्यूमेंट और ये वाला इंटरनल इंटीग्यूमेंट, ठीक है। ये दो बातें हो गई, ठीक है। अब ये जो फ्यूनिकल है, ठीक है, ये जो फ्यूनिकल है ये जिस पोजीशन पे अटैच होता है, ये जो फ्यूनिकल है ये जिस पोजीशन पे तुम्हारे ओ, ओ, अपना ओव्यूल से अटैच होता है उस पोजीशन को हम लोग कहते हैं हाइलम। क्या कहते हैं? हाइलम, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हाइलम, यहाँ पे, यहाँ पे भी हाइलम, यहाँ पे, ठीक है। ये वाला हाइलम दिख रहा है, ये हाइलम जो क्या कर रहा है, ये इस फ्यूनिकल को अटैच कर रहा है किससे, इस ओव्यूल के स्ट्रक्चर से, ठीक है। इस हाइलम के ऊपर अब देखो, इस हाइलम, इस हाइलम के साइड में ये जो इंटीग्यूमेंट है ये कवरिंग एक जगह से ओपन होती है बच्चों। ओपन क्यों है? क्योंकि यहीं से मेल गैमेट एंटर करेंगे फीमेल गैमेट के पास, ठीक है। तो एक कवरिंग ओपन ओपन होती है, इस ओपन वाली कवरिंग को हम लोग कहते हैं माइक्रोपाइल। जो ओपन वाला रीजन है इसे हम लोग क्या कहते हैं, माइक्रोपाइल, ठीक है। और इस एंड को जहां पे ये माइक्रोपाइल प्रेजेंट है इसे हम लोग कहेंगे माइक्रोपाइलर एंड, ठीक है। जहां पे माइक्रोपाइल प्रेजेंट है उस एंड को हम लोग क्या कहेंगे, माइक्रोपाइलर एंड। अब इसी माइक्रोपाइल के सामने वाला जो रीजन होता है, ये वाला रीजन दिख रहा है, इस वाले रीजन को हम लोग कहते हैं चलाजा। एक सेकेंड, क्या कहते हैं हम लोग, चलाजा। चलाजा किसे कहते हैं, जो माइक्रोपाइल के हमेशा अपोजिट में प्रेजेंट रहे। अब इस स्ट्रक्चर में देखो, इस स्ट्रक्चर में हाइलम यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। हाइलम कहाँ प्रेजेंट है, हाइलम यहाँ पे प्रेजेंट है, लेकिन जो चलाजा प्रेजेंट है वो हमें कहाँ पे प्रेजेंट है, इस साइड प्रेजेंट है, दिख रहा है यहाँ पे, ये चलाजा है यहाँ पे और ये हाइलम है, ठीक है। और आप बोलोगे कि ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसमें हाइलम यहीं पे और चलाजा भी कहाँ पे है, यहीं पे, ठीक है। तो ये मैटर नहीं करता कि हाइलम का पोजीशन मैटर नहीं करता, पोजीशन किसका मैटर करता है, माइक्रोपाइल का, ठीक है। जहां पे भी माइक्रोपाइल प्रेजेंट होगा उसके अपोजिट वाले साइड को हम लोग क्या कहेंगे, चलाजा कहेंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अब इस इंटीग्यूमेंट के अंदर, ठीक है, इस कवरिंग के अंदर एक टिश्यू भरा होता है, ठीक है। इस कवरिंग के अंदर क्या भरा होता है, एक टिश्यू भरा होता है यहाँ पे। इस टिश्यू को हम लोग कहते हैं न्यूसेलस। क्या कहते हैं इसे हम लोग, न्यूसेलस टिश्यू, ठीक है। इतनी बातें समझ में, ये स्ट्रक्चर समझ में आया। यही एक ओव्यूल का स्ट्रक्चर है, नॉर्मल से ओव्यूल का स्ट्रक्चर है। वापस देख लो क्या बोला मैंने, ये एक प्लेसेंटा है, इस प्लेसेंटा के ऊपर एक स्टॉक प्रेजेंट है, इसे क्या कहते हैं, फ्यूनिकल। स्टॉक मतलब क्या, एक पतली सी डंडी प्रेजेंट है जिसे हम लोग फ्यूनिकल कहते हैं। जहां पे ये डंडी अटैच है तुम्हारे ओव्यू ओव्यूल्स है, जहां पे ये डंडी अटैच है उस पोजीशन को हम लोग क्या कहेंगे, हाइलम कहेंगे। ये बात क्लियर है, ठीक है। अब इस ओव्यूल की कुछ कवरिंग्स है, इस ओव्यूल की मेनली दो कवरिंग है, उस कवरिंग को हम लोग क्या कहते हैं, इंटीग्यूमेंट, ठीक है। जो बाहर वाली कवरिंग है उसे आउटर इंटीग्यूमेंट, जो अंदर वाली कवरिंग है उसे इनर इंटीग्यूमेंट। ये बात क्लियर है, ठीक है। अब ये कवरिंग एक जगह से ओपन होती है, क्यों ओपन होती है? क्योंकि यहां से हमारा मेल गैमेट एंटर करेगा। किसके पास एंटर करेगा? फीमेल गैमेट के पास एंटर करेगा, तभी तो फर्टिलाइजेशन हो पाएगी, तभी तो सेक्सुअल Reproduction हो पाएगा। तो यहां से क्या करेगा, हमारा माइक्रोपाइल एंटर करेगा, ठीक है। जैसे ये जहां जिस पोजीशन से, ठीक है, जहां पे ये कवरिंग ओपनिंग प्रेजेंट होती है, इस ओपनिंग को हम लोग क्या कहते हैं, माइक्रोपाइल। और जहां पे माइक्रोपाइल प्रेजेंट है उस पोजीशन को हम लोग क्या कहेंगे, माइक्रोपाइलर एंड। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। अब देखो इस कवरिंग के बीच में, ठीक है, इस कवरिंग के बीच में यहाँ पे कुछ टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इस कवरिंग के बीच में यहाँ पे कुछ क्या प्रेजेंट होते हैं, टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं। टिश्यूज क्या है, group of cells which perform same function, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, टिश्यूज कहते हैं, बचपन में आपने पढ़ा होगा। तो इस टिश्यू को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूसेलस, ठीक है। समझ में आया? यहाँ पे भी आ जाओ, तुम्हारे सिलेबस के डायग्राम पे भी आ जाओ। इसे देखो, यहाँ पे क्या नाम दिया हुआ है, प्लेसेंटा। थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं। देखो इसे क्या नाम दिया हुआ है, प्लेसेंटा, ठीक है। अब इस प्ले, इस प्लेसेंटा के ऊपर एक स्टॉक प्रेजेंट है जिसे क्या कहा जाता है, फ्यूनिकल। मैंने लिखा नहीं है बट मैंने तुम्हें बताया है, पिछले वाले डायग्राम में मैंने तुम्हें बताया था कौन सा फ्यूनिकल है कौन सा प्लेसेंटा है, ठीक है। अब यही फ्यूनिकल जब जाके ओवम पे अटैच होता है, ओव्यूल पे अटैच होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, हाइलम, ठीक है। अब इसकी दो कवरिंग है, दोनों क्या कहते हैं, इंटीग्यूमेंट, आउटर और इनर इंटीग्यूमेंट। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। यहाँ पे माइक्रोपाइल और इसके सामने अपोजिट वाला एंड चलाजा एंड, ठीक है। और इसके अंदर जो टिश्यू भरा हुआ है उसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूसेलस टिश्यू। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अब आप बोलोगे इसके अंदर वाला स्ट्रक्चर आपने नहीं बताया, तो मैं आपको आगे बताऊंगा जब हम लोग पढ़ेंगे मेगास्पोरोजेनेसिस, ठीक है। अब हम लोग क्या पढ़ना है, मेगास्पोरोजेनेसिस, ठीक है। मेगास्पोरोजेनेसिस जैसे वहां पे था माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस में हम लोग किसका फॉर्मेशन कर रहे थे, माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन कर रहे थे। तो मेल के स्पोर को हम लोग माइक्रोस्पोर कहते हैं, वैसे ही फीमेल के स्पोर को हम लोग क्या कहते हैं, मेगास्पोर कहते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। फीमेल के स्पोर को हम लोग क्या कहेंगे, मेगास्पोर, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। आ जाओ देखते हैं मेगास्पोर बनता कैसे, ठीक है। तो ये मान लो न्यूसेलस है, ये मान लो न्यूसेलस का स्ट्रक्चर है। अब इसके बाहर सब प्रेजेंट है, लेकिन मैं बना नहीं रहा क्योंकि तुम लोग ऑलरेडी सीख चुके हो, ठीक है। इसके बाहर भी इंटीग्यूमेंट प्रेजेंट है, यहाँ चला यहाँ चलाजा प्रेजेंट है, यहाँ माइक्रोपाइल एंड प्रेजेंट है, ठीक है। और यहाँ से न्यूसेलस, एक सेकेंड, और यहाँ से जो न्यूसेलस है, कलर कलर कलर, कलर, हाँ ठीक है, यहाँ देखो, ये मैं थोड़ा मिटा रहा हूँ क्योंकि ये जो एंड है ये माइक्रोपाइलर एंड है, क्योंकि यहाँ से क्या घुसने वाला है आगे चल के, मेल गैमीट घुसने वाला है, ठीक है। अब ये न्यूसेलस ये एक टिश्यू है, इसके अंदर बड़े सारे सेल्स प्रेजेंट होंगे, नहीं दिख रहा होगा आपको, आओ बना देता हूँ। इसके अंदर बड़े सारे क्या प्रेजेंट हैं, सेल्स प्रेजेंट है, क्योंकि क्योंकि टिश्यू किससे बना होता है आगे चल के, सेल से ही बना होता है, ठीक है। इन सेल्स को कहा जाता है megaspore mother cell. Same to same किसकी तरह, जो हम लोग ने मेल गैमेट पे पढ़ा था, मेल गैमेट को जो मेल गैमेट में जो मेगास्पोर बना रहा था उसे हम लोग क्या, सॉरी माइक्रोस्पोर बना रहा था उसे क्या कहते थे हम लोग, माइक्रोस्पोर मदर सेल। यहाँ पे क्या कौन सा स्पोर बनने वाला है, मेगास्पोर बनने वाला है, तो इन सेल्स को हम लोग क्या कहेंगे, मेगास्पोर, एक सेकेंड स्पेलिंग भूल जाता हूँ बच्चों, मेगास्पोर मदर सेल, ठीक है, समझ में आई बात, ठीक है। अब देखो एक चीज और देख लो, मेल गैमेट में क्या हो रहा था कि इसके अंदर जितने भी सेल्स थे, ठीक है, जितने भी सेल्स थे उन सबको हम लोग क्या कह रहे थे, माइक्रोस्पोर मदर सेल्स कह रहे थे, क्योंकि आगे चल के वो सारे के सारे सेल्स क्या फॉर्म करने वाले हैं, पोलन ग्रेन फॉर्म करने वाले हैं। लेकिन फीमेल के अंदर ऐसा नहीं होता, ठीक है, फीमेल के अंदर सिर्फ एक ही एक सेल फॉर्म होगा, ठीक है, फीमेल के अंदर से वो, वो मैं आगे बताऊंगा कैसे एक सेल फॉर्म हो रहा है, लेकिन फीमेल के अंदर सिर्फ एक ही एक सेल फॉर्म होगा। तो फीमेल के अंदर जितने भी न्यूसेलस के अंदर टिश्यू है उन सब टिश्यू को छोड़ के कोई एक टिश्यू होगा, ठीक है, जो कोई एक टिश्यू होगा जो आगे चल के फीमेल गैमेट को फॉर्म करने वाला है। बाकी के जो टिश्यू होंगे उनका फंक्शन क्या है, उस मेगास्पोर मदर सेल को जो आगे चल के गैमेट फॉर्म करेगा उसे न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, ठीक है, उसे क्या फॉर्म कर, प्रोवाइड करना, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना। जैसे मेल में कौन न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रहा था, टैपेटम, याद है, टैपेटम प्रोवाइड कर रहा था ना, मेल गैमेट जाकर ऐसे टैप कर रहा था और बोल रहा था मुझे खाना दो, ठीक है, वो सेल्स का नाम क्या था, टैपेटम। यहाँ पे कौन न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रहा है, जो बचे हुए सेल्स है, ठीक है, न्यूसेलस के जो बचे हुए सेल्स है वही क्या करेंगे आगे चल के न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेंगे, और इनमें से कोई एक सेल जो बहुत लकी सेल है वो उसी को मौका मिलेगा मेगास्पोर मदर सेल बनने का, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। तो बाकी के सेल्स को मैं मिटा देता हूँ क्योंकि इनका काम नहीं है, काम है वैसे, इनका काम आगे चल के होगा कि जब ये हमें न्यूट्रिशन देंगे, हमें तो नहीं देंगे, मेगास्पोर को देंगे। तो यहाँ पे सिर्फ मैं एक सेल को बना देता हूँ जो क्या कर, जिसे हम लोग क्या कहेंगे, मेगास्पोर मदर सेल, ठीक है। आगे चल के इस मेगास्पोर मदर सेल में क्या देखने मिलेगी, मियोसिस देखने मिलेगी, क्योंकि मियोसिस से ही, ठीक है, मियोसिस से ही आगे चल के क्या फॉर्म होता है, गैमेट फॉर्म होता है। गैमेट फॉर्म करने के लिए मियोसिस बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये जितने भी सेल्स हैं ये सारे टू एन है, आपको पता है प्लांट क्या होता है, जनरली जो प्लांट्स होते हैं वो टू एन होते हैं, टू एन को हम लोग डिप्लॉयड कहते हैं।
सही बात है। प्लांट डिप्लॉइड टू एन को क्या कहते हैं हम लोग, डिप्लॉइड कहते हैं। तो इस सेल को मैं बाहर निकाल लेता हूँ यहाँ पे, ये हमारा मेगास्पोर मदर सेल है। अब इसके अंदर क्या होगी, मियोसिस होगी, ठीक है। इसके अंदर क्या होगी, मियोसिस होगी। तो मियोसिस के बाद कितने सेल्स फॉर्म हो जाएंगे, चार सेल फॉर्म हो जाएंगे। कितने सेल्स फॉर्म हो जाएंगे, चार सेल फॉर्म हो जाएंगे। यहाँ पे क्या हुई, लिख देता हूं, मियोसिस हुई, ठीक है। तो यहाँ पे मियोसिस होगी जिसके वजह से चार सेल छोटे छोटे फॉर्म हो जाएंगे, ठीक है। अब इन चारों सेल्स में से कोई भी तीन सेल क्या हो जाएंगे, डीजनरेट हो जाएंगे, ठीक है। इन चार सेल जो सेल्स फॉर्म हुए ना, सबसे पहले पहली बात तो ये सारे सेल्स हैप्लॉइड है। क्यों हैप्लॉइड है, क्योंकि मियोसिस के बाद जो क्रोमोसोम का नंबर है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, इसलिए मियोसिस को रिडक्शनल डिवीजन भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये जितने भी सेल्स है वो क्या हो जाएंगे, हैप्लॉइड हो जाएंगे। और तो और, और बुरा क्या होगा इनके साथ कि इसमें से जो तीन सेल है, ठीक है, जो फर्स्ट तीन सेल फॉर्म हुए हैं वो आगे चल के डीजनरेट हो जाएंगे, ठीक है। मतलब उनका जो न्यूक्लियस है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। और इसमें से कोई एक ही सेल आगे चल के क्या फॉर्म करेगा, फीमेल गैमेट फॉर्म करेगा, ठीक है। और इसी सेल को हम लोग क्या कहेंगे, मेगास्पोर कहेंगे। समझ में आ रहा है? इसी सेल्स को आगे चल के हम लोग क्या कहेंगे, मेगास्पोर कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मेगास्पोर फॉर्म हो गया, ठीक है। इसका मतलब ये जो सेल था, ठीक है, जो न्यूसेलस था वो क्या था, किसकी तरह एक्ट कर रहा है, स्पोरोफाइट की तरह एक्ट कर रहा है, जो किस किसका प्रोडक्शन कर रहा है, स्पोर्स का, मेगास्पोर्स का प्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, समझ में आई। नेक्स्ट, अब यहाँ पे ये सेल को हम लोग उठा के लेके आते हैं क्योंकि एक ही सेल आगे चल के फॉर्मेशन करने वाला है फीमेल गैमेट का, ठीक है। ये है मेगास्पोर, समझ में आई बात, ठीक है। अब इस मेगास्पोर में माइटोसिस होना शुरू होंगी, ठीक है। कितनी माइटोसिस होती है, टोटल तीन माइटोसिस होती है। कितनी माइटोसिस होती है, तीन माइटोसिस होती है। लेकिन ये एक स्पेशल टाइप की माइटोसिस है जिसमें न्यूक्लियस तो डिवाइड हो जाता है, ध्यान से सुनना, ये एक स्पेशल टाइप की माइटोसिस है जिसमें न्यूक्लियस तो डिवाइड हो जाता है लेकिन इसका जो साइटोप्लाज्म है वो डिवाइड नहीं होता है। मतलब कार्योकाइनेसिस हो जाती है लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं हो पाती, ठीक है। मतलब आगे चल के जब माइटोसिस होगी, यहाँ पे आगे चल के क्या होगी, जब माइटोसिस होगी तो एक ही सेल होगा, ठीक है, क्या होगा, एक ही सेल होगा, लेकिन इसका न्यूक्लियस क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, ठीक है। न्यूक्लियस क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। पहली माइटोसिस हो गई, नेक्स्ट होगी सेकंड माइटोसिस, ठीक है। सेकंड माइटोसिस में क्या होगा, वापस से न्यूक्लियस का डिवीजन होगा। इसी एक सेल के अंदर कितने न्यूक्लियस आ जाएंगे, चार न्यूक्लियस आ जाएंगे। कितने न्यूक्लियस आ जाएंगे, चार न्यूक्लियस आ जाएंगे। तो देख रहे हो, एक माइटोसिस हुई तो यहाँ पे दो न्यूक्लियस फॉर्म हुए, लेकिन अभी तक साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं हुआ है और वो होगा भी नहीं, ठीक है, वो बहुत बाद में होगा। इतनी इतनी बातें समझ में, ठीक है। ये सब कुछ हो रहा है ओव्यूल के अंदर, ये मत भूलना, ठीक है। ये सब कुछ किसके अंदर हो रहा है, ओव्यूल के अंदर ही हो रहा है। जो मैंने अभी ओव्यूल आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था, लेकिन सारी चीजें लास्ट लेक्चर नहीं, लास्ट टॉपिक में पढ़ाया था, लेकिन ये सारी चीजें वापस बनाने की जरूरत नहीं है। वापस मैं आपको इंटेगुमेंट बना के नहीं दिखा सकता क्योंकि आपको पता है, आप होशियार हो, ठीक है। तो ये मेगास्पोर फॉर्म हुआ, इसके अंदर एक माइटोसिस हुई तो दो न्यूक्लियस फॉर्म हुए, और इसके बाद वापस माइटोसिस हुई तो कितने न्यूक्लियस फॉर्म हुए, चार न्यूक्लियस फॉर्म हुए। तो माइटोसिस अभी कितनी बार हुई है, दो बार हुई है। मैंने कही कितनी बार होने की, आ, मैंने कितनी बार कही थी होगी, तीन बार होगी। वापस यहाँ पे माइटोसिस होती है। कौन सी माइटोसिस है ये, थर्ड माइटोसिस है, ठीक है। ये भी एक टाइप की स्पेशल माइटोसिस है जिसमें आगे चल के क्या फॉर्म होने वाले हैं। अब ये चार सेल, चार न्यूक्लियस थे, तो इसके अंदर कितने न्यूक्लियस हो जाएंगे टोटल, कितने हो जाएंगे, एट न्यूक्लियस। कितने हो जाएंगे टोटल, एट न्यूक्लियस, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, एट न्यूक्लियस हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ये चीजें खत्म हो जाती है, ठीक है। मेगास्पोरेंजिया अभी मेगास्पोरेंजिया खत्म हो गया क्योंकि मेगास्पोर फॉर्म हुआ है, लेकिन अभी तक गैमेट फॉर्म नहीं हुआ है। अब आप बोल रहे हो गैमेट किधर है, तो मैं गैमेट बना के दिखाता हूँ, आ जाओ आगे आ जाओ। यहाँ पे देखो क्या फॉर्म होने वाला है। ये एक स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ है, ठीक है, जिसके अंदर कितने न्यूक्लियस है टोटल, एट न्यूक्लियस है, ठीक है। अब देखो होगा क्या, तीन न्यूक्लियस ऊपर चले जाएंगे, तीन न्यूक्लियस ऊपर चले जाएंगे और तीन न्यूक्लियस नीचे आ जाएंगे, ठीक है। बचे कितने न्यूक्लियस, दो न्यूक्लियस, ठीक है। बचे कितने न्यूक्लियस, सिर्फ दो न्यूक्लियस, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे साइटोप्लाज्म का डिवीजन होना शुरू होता है। तो एक साइटोप्लाज्म इसके लिए डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, एक साइटोप्लाज्म इसके लिए डिवाइड हो जाएगा, एक साइटोप्लाज्म इसके लिए डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन का काम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट वापस डिवीजन होता है इसके साथ भी, इसका साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा, इसका साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा और इसका साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा। इतनी बातें क्लियर है। और ये जो बीच के दो सेल, दो न्यूक्लियस है, इनके लिए कोई भी साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं होता है। तो देखो यहाँ पे कितने सेल्स फॉर्म हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है। और बीच में देखो अब यहाँ पे सबका सेल वॉल है ना, सॉरी सबका सेल मेम्ब्रेन है, तो इसका भी एक सेल मेम्ब्रेन है। देखो यहाँ पे ध्यान से सुनो, तो ये भी तो एक सेल हुआ, ठीक है, ये तीन सेल हुए और बीच में कितना सेल हुआ, एक सेल यहाँ पे भी प्रेजेंट है। तो टोटल कितने सेल्स हो गए, सेवन सेल, ठीक है। कितने सेल्स हो गए टोटल, सेवन सेल है, लेकिन न्यूक्लियस कितने प्रेजेंट है, एट न्यूक्लियस प्रेजेंट है। सो इस कंडीशन को हम लोग कहते हैं सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएटेड कंडीशन, ठीक है। ये लाइन जो है ये आपके सिलेबस में दी हुई है, मार्क कर लेना उसे, क्योंकि ये काफी टाइम काफी टाइम एग्जाम में आती है, ठीक है। तो सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर, समझ में आई ये बात, क्यों वहां पे सेवन सेल दिया हुआ है, क्योंकि सात सेल है, देख लो एक दो तीन चार पांच छह और ये एक सेवन, लेकिन न्यूक्लियस कितना है, एट न्यूक्लियस है। इतनी बात समझ में, ठीक है। इसे मैं मिटा देता हूं।
ये भी मिट गया मेरे से, ठीक है। अब ये सारी चीजें हो किसके अंदर रही है, ओव्यूल के अंदर रही है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे इंटीग्यूमेंट भी प्रेजेंट है, ये इंटीग्यूमेंट यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। तो थोड़ा सा गलत बना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंटीग्यूमेंट भी प्रेजेंट है, ठीक है। यहाँ पे फ्यूनिकल प्रेजेंट है और यहाँ पे तुम्हारा प्लेसेंटा प्रेजेंट है। इस एंड को हाइलम कहा था, ये चलाजल एंड है और ये वाली माइक्रोपाइल एंड है, ठीक है। तो अब देखो, अब मैं नेमिंग करने जा रहा हूँ, नेमिंग थोड़ा ध्यान से सुनेंगे। नेमिंग किस सेल को क्या कहा जाता है, जो सेल्स, जो ग्रुप ऑफ सेल्स माइक्रोपाइल के एंड पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो ग्रुप ऑफ सेल्स माइक्रोपाइल के एंड ग्रुप में, सॉरी माइक्रोपाइलर एंड पे प्रेजेंट होते हैं, उसको क्या कहते हैं। तो ये जो बीच वाला सेल है इसे हम लोग कहेंगे एग सेल। क्या कहेंगे, एग सेल। देखो यहाँ पे ये तुम्हारा फीमेल गैमेटोफाइट है, इसे ही ओवम भी कहते हैं, इसे ही क्या कहते हैं, ओवम भी कहते हैं। इसके बाजू बाजू वाले जो दो सेल हैं, ये वाले सेल और ये वाले सेल, इसे हम लोग सिनर्जिड्स कहते हैं। क्या कहते हैं, सिनर्जिड्स, ठीक है। इसी सिनर्जिड्स के ऊपर एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट होती है। यहाँ पे दोनों सिनर्जिड्स के ऊपर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट होती है। इस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रोजेक्शन को हम लोग कहते हैं फिलीफॉर्म एपरेटस। क्या कहते हैं, फिलीफॉर्म एपरेटस। अब इनका फंक्शन क्या है, देखो इनकी जिंदगी का सिर्फ एक ही काम है, इनको मेल गैमेट को अपनी तरफ बुलाना है, ठीक है। इनको मेल गैमेट को अपनी तरफ बुलाना है। जैसे ही मेल गैमेट कार्पेल के ऊपर प्रेजेंट होगा, कार्पेल के ऊपर पहुंचेगा, ठीक है, स्टिग्मा के ऊपर पहुंचेगा, तो स्टिग्मा का अब उसको रास्ता तो पता नहीं कि कहाँ पे मेरा एक सेल प्रेजेंट है। तो ये जो सिनर्जिड्स है, सिनर्जिड्स के ऊपर क्या प्रेजेंट है, फिलीफॉर्म एपरेटस प्रेजेंट है। इनका काम होता है ये कुछ केमिकल्स रिलीज करते हैं, कुछ केमिकल सिग्नल रिलीज करते हैं, जिसके वजह से जो मेल गैमेट है वो इस फीमेल के, इस एग सेल की तरफ क्या होता है, अट्रैक्ट होता है, ठीक है। साथ ही साथ में ये जो तीन सेल है, ये तीन सेल एंटीपोडल सेल है और इन तीन सेल का कोई काम नहीं है, ठीक है। सच में इन तीन सेल का आगे चल के कोई भी काम नहीं है, आगे चल के डीजनरेट हो जाने वाले हैं, ठीक है। और इसके बीच में जो ये सेल प्रेजेंट है इसे सेंटर्ड सेल कहा जाता है, ठीक है। और इसके और इस सेंटर्ड सेल में कितने न्यूक्लियस हैं, दो न्यूक्लियस। इस इसी न्यूक्लियस को पोलार न्यूक्लियाई भी कहा जाता है। समझ में आई इतनी बात, ठीक है। अब आ जाओ वापस स्ट्रक्चर पे।
जो मैंने, जो आप बोल रहे थे कि आपने आपने हमें पढ़ाया नहीं, ठीक है। तो देखो ये है माइक्रोपाइलर एंड, ठीक है। इसी माइक्रोपाइलर एंड पे जो बीच वाला स्ट्रक्चर प्रेजेंट है उसे मैंने क्या कहा था, एग सेल कहा था। ये जो बीच वाला स्ट्रक्चर प्रेजेंट है इसे मैंने क्या कहा था, एग सेल, ठीक है। तो ये हो गया मेरा एग सेल, ठीक है। इसी एग सेल के आजू बाजू क्या प्रेजेंट होते हैं, सिनर्जिड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इसी और इसके जो अपोजिट सेल प्रेजेंट है, ये वाले सेल, इन्हें क्या कहा मैंने अभी, एंटीपोडल सेल। बात क्लियर है, ठीक है। और इसके बीच में दो न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसके बीच में क्या, कितने न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, दो न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, कहाँ लिखा है, अच्छा सेकेंडरी न्यूक्लियस, ठीक है। सेकेंडरी न्यूक्लियस भी कहेंगे, पोलार न्यूक्लियस भी कहेंगे, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। अब देखो इसी स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है, इसी स्ट्रक्चर के अंदर क्या फॉर्म हुआ है, तुम्हारा एग फॉर्म हुआ है, ठीक है। तो इसी स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं एम्ब्रियो सैक। क्या कहते हैं, एम्ब्रियो सैक। और इसी एम्ब्रियो सैक में क्या फॉर्म हुआ है, तुम्हारा एग सेल फॉर्म हुआ है। मतलब इसी एम्ब्रियो सैक ने तुम्हारा गैमीट फॉर्म किया है। तो एम्ब्रियो सैक को ही गैमीटोफाइट भी कहते हैं। एम्ब्रियो सैक को ही क्या कहते हैं, गैमीटो, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, समझ में ये बात है, ठीक है। तो ऐसे तुम्हारा मेगास्पोरेंजेनेसिस होता है, ठीक है। ऐसे चल के आगे क्या फॉर्म होता है, मेगास्पोर फॉर्म होता है। और मेगास्पोर से आगे चल के क्या फॉर्म होगा, फीमेल गैमेट फॉर्म होगा। समझ में आई? तो अब यहाँ पे भी तुम्हें क्वेश्चन पूछ सकता है कि कितनी बार माइटोसिस फॉर्म हुई और कितनी बार मियोसिस हुई एक फीमेल गैमेट बनाने के लिए। तो फीमेल गैमेट बनाने के लिए कितनी माइटोसिस हुई और कितनी मियोसिस हुई है वो भी तुम्हें जानना जरूरी है। तो याद करो, आ जाओ यहाँ पे, देखो कितनी माइटो मेगा, सबसे पहले कितनी मियोसिस हुई, यहाँ पे एक मियोसिस हुई, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दूं कितनी मियोसिस हुई है, वन मियोसिस, ठीक है। और माइटोसिस कितनी बार हुई वो भी देख लो। एक यहाँ पे मेगास्पोर फॉर्म मेगास्पोर फॉर्म हुआ था तो एक माइटोसिस हुई, दो न्यूक्लियस बने, वापस माइटोसिस हुई, चार न्यूक्लियस बने, वापस माइटोसिस हुई, फिर आठ न्यूक्लियस बन गए, ठीक है। तो टोटल कितनी माइटोसिस हुई, तीन माइटोसिस हुई। कितनी, तीन माइटोसिस हुई। समझ में आई ये बात, कितनी माइटोसिस हुई, क्या माइट कितनी मियोसिस हुई, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। मेगास्पोर कैसे फॉर्म हुआ वो समझ में आ गया। तो I hope आपको मेगास्पोरेंजेनेसिस अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, ठीक है। अगर आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं, क्योंकि ये लेक्चर नंबर फोर है, अगर आपने लेक्चर नंबर वन टू थ्री नहीं, नहीं देखा है तो जाके उसे भी देखना, ठीक है। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो नीचे हमें कमेंट में जरूर करके बताना, ठीक है। तो अगला जो टॉपिक है जो कि पॉल पॉलिनेशन है, देखो वापस आ जाओ इस, इस पे हम लोग ने वापस मेल पढ़ लिया, फीमेल पढ़ लिया, नेक्स्ट हमें क्या पढ़ना है, पॉलिनेशन, ठीक है। तो जो पॉलिनेशन का टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए कीप स्टडिंग।